बसंत महेश्वरी जी की। Basant ji thank you very much आज ईटी नाउ स्वदेश पे हमारे स्टूडियोज में आने के लिए।
वो।
लेकिन आपके हिसाब से क्या लग रहा है, हमने 10 महीने का एक करेक्शन देखा है इंडियन मार्केट में, ऑफकोर्स ट्रिगर्ड वहाँ से भी था। क्या ये रिसेशन की जो का जो भय है, जो करेक्शन हो रहा है और वेल्थ डिस्ट्रक्शन का जो इफेक्ट आया है, वो अब कहीं ना कहीं प्राइस्ड इन होना शुरू हो गया है, चाहे वो इंडियन मार्केट की बात करें चाहे अमेरिकन इन्वेस्टर्स की बात करें?
ये आप आ, आपने देखा होगा अटलांटा के फेड ने बोला है कि हम ऑलरेडी शायद रिसेशन में आ गए हैं और हम गिरने लगे अक्टूबर से। हम्म। मतलब दस महीना पहले से ही हमने बोल दिया कि भाई अब गिरना शुरू हो जाओ बिकॉज़ शायद न्यूज़ खराब होगी। तो अच्छी न्यूज़ के भी छः आठ महीना पहले ही हम बॉटम करेंगे। आप मुझसे पूछेंगे तो भाव और स्क्रीन ये बता रहा है कि जो तकलीफ थी वो निकल पड़ी है। अब ये क्वेश्चन ये है कि हम अभी रिकवर करेंगे कि एक महीना बाद कि दो महीना बाद, लेकिन यहाँ से मंदी नहीं है ज़्यादा।
ओके, आप वहाँ पे एक माइनिंग बेल्ट के आसपास, स्टील प्रोडक्शन के आसपास से भी निकले और हम आज सब बात कर रहे हैं जब इंडस्ट्रियल मेटल प्राइसेस बीस बीस टका डाउन है टॉप से, एग्री कमोडिटी प्राइसेस भी नीचे आ गए हैं। क्या आपको एक सेंस आ रहा है या आपने कुछ पिकअप किया कि पीक ऑफ इंडस्ट्रियल मेटल्स या एग्री कमोडिटी शायद बन चुका है ऑलरेडी?
नहीं, पीक तो ये है कि फेड जो है ना वो लग गया है हाथ धो के कि मैं किस ढंग से कमोडिटी को तोड़ूं। अब क्रूड इसलिए नहीं कर पा रहा है बिकॉज़ क्रूड सबसे सेंसिटिव चीज़ है। अदरवाइज तो हर चीज़ को आप फेड फेड के हाथ में है वो तोड़ना, लेकिन फेड भी उतना ही तोड़ेगा जितना आप समझिए कि उसको उसको लॉन्ग टर्म नेगेटिव इंपैक्ट नहीं क्रिएट करना चाहता है। तो आज अगर रिसेशन होता है दो मिनट के लिए और फेड ने सब तोड़ दिया कमोडिटी प्राइसेस जो कर रहे हैं वो, कल यही फेड आकर इंटरेस्ट रेट वापस घटाएँगे अगले साल और वापस फिर स्टिमुलेट करेंगे, बिकॉज आप मार नहीं सकते हो लोगों को। ये अगर सिचुएशन रहा, फॉर एग्जांपल अजय जी, ये शायद हमारे दर्शकों को नहीं पता होगा, अमेरिका में आप जब हाउसिंग लोन लेते हो तो आप अपने आप को 20 साल के लिए लॉक इन कर सकते हो, बिकॉज वहां पे पेपर मिलता है 20 साल का लाइबिलिटी साइड का। इंडिया में तो फ्लोटिंग चलता है। तो अगर आप तीन परसेंट पे हाउसिंग लोन लिए हो जो अब छः परसेंट हो गया है, तो घर तो बिकेंगे ही नहीं, क्योंकि अगर मैं घर छोड़ दिया तो मुझे छः परसेंट पे लोन लेना है और नया आदमी छः परसेंट पे लेगा नहीं, तो टोटल वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। तो फेड ऐसे रखेगा नहीं, फेड को इंटरेस्ट रेट्स नीचे लाना होगा अगले साल और फिर नॉर्मल है।
मैं मुझे मुझे याद है आप मेटल पे काफ़ी पहले ही साइकिल में एंटर कर गए थे और आपने एक अच्छी राइड भी, शायद एग्जैक्ट टॉप पे तो बेचना मुश्किल है, बट आप वहाँ से जब ट्रेन पलटी तो आप निकल लिए। ये बताइए कि जो दूसरा एक सेक्टर है जो ग्लोबल मंदी के के डर में थोड़ा काफ़ी ज़्यादा मेल्ट किया टॉप से, वो है आईटी. क्या आपने वहाँ पे अब आपको वैल्यू नज़र आ रही है? क्योंकि डर ये बन गया कि यूएस अगर स्लो डाउन करेगा, ग्लोबल इकोनॉमी थमेगी, तो इंडियन लार्ज आईटी कंपनी के ऑर्डर बुक्स और डील्स थमेंगी। हालांकि उनकी कमेंट्री में ऐसा कुछ नहीं आया अभी तक।
नहीं, आप एक्सेंचर को देखिए, एक्सेंचर बड़ा बुलिश है, बट आईटी जो है वो यूएस का ऑफशूट है और अमेरिका में इतना इनोवेशन चल रहा है। फॉर एग्जांपल हम एक जन से मिले जो एक जगह काम करते हैं और वो स्टार्टअप है उनका, वो कहते हैं कि आज से दो साल बाद एप्पल जो है वो सिम यूज़ ही नहीं करेगा, वो ई सिम पे आ जाएगा, उससे फ़ोन की थिकनेस कम हो जाएगी और जिसने सिम बनाया था 25 साल पहले उसको पेटेंट देना, उसको पैसे मिलने भी कम हो जाएंगे, एप्पल की कॉस्ट सेविंग हो जाएगी। तो इस तरीके के कम से कम हज़ारों लाखों इनोवेशंस चलते हैं वहाँ पे और वो सारा काम हम यहाँ करवाएंगे। तो आईटी, अगर आप सोच रहे हैं कि अमेरिका पाँच साल के लिए रिसेशन में गया तब तो आईटी की टाइटाइफिस हो गई है। अगर आपको लगता है एक दो क्वार्टर है तो ये मैनेजेबल है, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये सब क्वार्टर और प्लस रुपया तो अस्सी हो गया तो इनको तो आगे पीछे बेनिफिट हो ही गई। मुझे लगता है आईटी में ये तो अच्छा टाइम है मिड कैप आईटी में आ, देख कर लेने का, बिकॉज अगले एक साल, डेढ़ साल, दो साल में वापस मोमेंटम आ जाएगा।
ये एक अच्छी इंटरेस्टिंग बात बोली कि मिड कैप आईटी में वैल्यू नज़र आ रही है, इसके चलते जो भी भाव नीचे आए हैं उसमें आपको मौके ढूंढने चाहिए निवेशकों को। इसके अलावा कुछ अगर आप बताएं, जैसे कंज्यूमर स्टॉक्स बहुत चलने लगे हैं क्योंकि वीट, शुगर, एडिबल ऑयल सबके प्राइस नीचे हैं, या आपके ऑटो या कैपिटल गुड्स, जहाँ जहाँ कमोडिटी के भाव से नीचे आने से फ़ायदा होता है, कोई आपको एरिया अच्छा लगता है?
नहीं, फॉर एग्जांपल कंज्यूमर में क्या होता है, ये लोग एक बार दाम बढ़ाते हैं। सपोज कोई शर्ट कंपनी है, उन्होंने एक बार दाम बढ़ा दिया, अंडरवेयर कंपनी एक बार दाम बढ़ा दिया, फिर दाम घटाते नहीं है। और आप ये नहीं बोल सकते कि buy twenty percent more underwear for the same price. तो फिर क्या होता है, अभी कॉटन जैसे बहुत कोलैप्स किया है, डेढ़ सौ डॉलर से मेरे ख्याल से कॉटन नब्बे डॉलर आ गया है, यार्न के दाम कोलैप्स किए हैं। तो इन सबके इनपुट का फायदा होगा जिसके पास थोड़ा बहुत भी ब्रांड नाम की चीज़ है।
हम्म।
और तभी आपको Dabur, H U L type company तब लेने चाहिए जब घोर इन्फ्लेशन में इनकी अर्निंग्स खराब आती है, बिकॉज जब कमोडिटी के दाम घटेंगे तो ये लोग अपने सेलिंग प्राइस नहीं घटाएंगे, ये लोग वो मार्जिन को खा जाएंगे। तो ये एंगल से मुझे लगता है देखना चाहिए। और कंज्यूमर तो मुझे लगता है ऐसे भी सेफ है इस एनवायरनमेंट में।
आपके आपके अपने पोर्टफोलियो में कोई ऐसे एरियाज हैं आपके पास जो डिफरेंट डिफरेंट कमोडिटी इनपुट के प्राइसेस से नीचे आने से बेनिफिट होती है जिनमें?
नहीं, वैसे नहीं है, बट uh, मुझे ये पता है कि आईटी अभी हम थोड़ा एक्सपोजर बढ़ाए हैं बिकॉज मुझे लगता है this is the right time to look at IT, specially देखते हुए कि अमेरिका में कितना क्या इनोवेशन हो रहा है।
ठीक। दूसरी बात, फाइनेंशियल्स की बात करें, जो 40 बिलियन डॉलर एफआईएस ने बेचा और डोमेस्टिक्स आपके जैसे और दूसरे ने जो एब्जॉर्ब हुआ है, उसकी सबसे कड़ी मार जो है फाइनेंशियल्स को पड़ी। लेकिन वहीं हम देखें कि नंबर्स एक्चुअली इंप्रूव होते चले जा रहे हैं। क्या आपको उसमें सेंस बन रहा है कुछ सेलेक्ट फाइनेंशियल्स में ब्रेव बनने का या अभी नहीं?
नहीं, अभी मुझे नहीं लगता है फाइनेंशियल्स देना चाहिए, हाई इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट है, बट नेक्स्ट दो तीन महीने में ये हाई इंटरेस्ट रेट तो रहेगा नहीं, ये तो घटेगा।
हम्म जमा कर रहे हैं।
तो आपको जब इंटरेस्ट रेट थोड़ा और बढ़ जाए, एक दो रेट हाइक आ जाए, उसके बाद फाइनेंशियल्स में लेने लायक अच्छा लगता है। बट उसमें भी स्टैंडर्ड नाम आप बजाज फाइनेंस टाइप कंपनी अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, बिकॉज वो सब स्टॉक्स अगले दस साल की स्टोरी है। अब हम दस परसेंट सस्ता लें, बीस परसेंट महंगा लें, प्रॉब्लम वो नहीं है, प्रॉब्लम है दस साल तक टिका के रख सकते हैं कि नहीं।
बिल्कुल, आपके पास एक बड़ा रिटेलर भी है अपने पोर्टफोलियो में।